नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। Samajwadi Party के नेता Azam Khan पर एक और एक्शन लिया गया है। Azam Khan के Rampur में स्थित Darul Awam दफ्तर को सील किया गया। इसके साथ ही Rampur के Samajwadi Party कार्यालय को भी ताला लगा दिया गया। इस दौरान सपा कार्यालय से सपा नेताओं को बाहर निकाला गया। इस मामले को लेकर Rampur ASP ने कहा कि माध्यमिक शिक्षा अधिकारी की तरफ से ये ताला लगाया गया है। अब इन दोनों संपत्तियों पर माध्यमिक शिक्षा विभाग का कब्जा है। इसी मुद्दे पर आज चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
कितना बड़ा झटका है ये Azam Khan और akhilesh yadav के लिए?
देखिए, ये झटके पर झटका लगता रहेगा, क्योंकि इन लोगों ने जो करप्शन किया है, जो बेईमानी की है, अब उसका धीरे-धीरे हिसाब हो रहा है। Azam Khan ने क्या किया, ये अभी Azam Khan, akhilesh yadav, ये सारे लोग आरोप लगाएंगे कि प्रशासन ने गलत किया है। akhilesh yadav बार-बार कहेंगे कि Azam Khan के खिलाफ जो कार्रवाई हो रही है वो मुसलमान होने के कारण हो रही है, लेकिन सच्चाई क्या है? आप एक स्कूल खोलते हो, सबसे पहले वो छोटे-मोटे स्कूल, जो Rampur पब्लिक स्कूल है, वो भी एक दूसरे स्कूल पर कब्जा करके बनाया गया। ये पूरी व्यवस्था बदली गई। वहां पर चार हजार से ज़्यादा बच्चे पढ़ते थे पहले, लेकिन धीरे-धीरे Azam Khan ने अपने पावर का इस्तेमाल करके, मुलायम सिंह के सबसे नज़दीकी व्यक्ति, राइट हैंड मंत्री बने हुए थे, जिनकी भैंस खुल जाए तो पूरा पुलिस महकमा उनके पीछे पीछे ढूंढने के लिए चला जाए, ऐसी रुतबा थी Azam Khan की। तो इन्होंने अपने उस ताकत का दुरुपयोग किया और जो पहले से चल रहे थे स्कूल, उसको धीरे-धीरे बर्बाद करके उसके जमीन पर कब्जा कर लिया। दूसरा, मोहम्मद अली जौहर ट्रस्ट बनाया, और वो ट्रस्ट जब बनाया तो सरकार से बारह एकड़ जमीन ली, वो भी सरकार अपनी व्यवस्था अपनी, डीएम साहब अपने, सारे के सारे लोग जब ऊपर से नीचे तक इन्हीं के थे तो फिर कौन रोक सकता है, वो भी अवैध तरीके से ट्रस्ट के नाम जमीन की। और फिर वहां पर जौहर यूनिवर्सिटी बनाया। फिर उसके बाद क्या किया, ये सौ करोड़ की जमीन कौड़ियों का भाव जो लिया, हजार रुपए में कॉन्ट्रैक्ट पूरा, उससे भी इनका मन नहीं भरा कि ये बारह एकड़ से क्या होगा, आसपास के जमीन हड़पना शुरू किया। जबकि इसमें ट्रस्ट के डीड में साफ तौर पर लिखा हुआ था कि आप के पास जो सरकार ने जितनी अथॉरिटी दी है उससे आगे की जमीन आप नहीं ले सकते ट्रस्ट के नाम पर। अब ये धमकी देते थे उसके पास के लोगों को, जिसकी जमीन उनके बॉर्डर पर है, तो वो उन लोगों को धमकी देते थे और फिर उसे बेचने पर मजबूर होना पड़ता था, क्योंकि सरकार की ताकत थी, पुलिस इसके पास और प्रशासन इसके पास, तो कौन रोकने वाला है। फिर क्या किया, अब आप एक ट्रस्ट के नाम पर सरकार से अनुदान ले रहे हो, यानी अनुदान का मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि हर साल पैसा दिया जाए। ये जो जमीन दी गई है हजार रुपए में सौ करोड़ की जमीन, ये भी तो अनुदान ही है।
जी।
इसीलिए सरकार ने नियम बना के रखा कि कोई भी अगर स्कूल है जो शहरों में चल रही है, उन प्राइवेट स्कूल को अगर सरकार ने जमीन अनुदान में दी है, यानी सौ रुपये में कॉन्ट्रैक्ट होता था, तो उन जमीन पर बने हुए कोई भी प्राइवेट स्कूल में ईडब्ल्यूएस कोटा होगा।
जी।
जैसे दिल्ली में होता है कि दिल्ली का कोई भी प्राइवेट स्कूल है उसको आठवीं क्लास तक पहले राइट टू एजुकेशन बिल के अनुसार होता था, तो उसको क्या करना होगा, एक सर्टेन कोटा निर्धारित करना होगा गरीब बच्चों को पढ़ाने के लिए जो मुफ्त में वो पढ़ाएगा। क्यों ऐसा होता था? क्योंकि सरकार ने ये देखा कि आपको हमने जमीन दी, मुफ्त में जमीन दी, आपने क्या कहा कि एजुकेशन एक सोशल सर्विस है, हम समाज सेवा कर रहे हैं क्योंकि हम एक अच्छा एजुकेशन देंगे, तो उसके लिए सरकार ने आपको सहयोग किया और कम से कम जमीन मुफ्त में, यानी कि मिनिमम कॉस्ट पर, ये कॉस्ट है ही नहीं, मुफ्त ही कहा जा सकता है, एक टोकन मनी के तौर पर आपने 100, 200, 1000 रुपया का कॉन्ट्रैक्ट करवा लिया और 100 सालों के लिए आपको जमीन मिल गई।
हम्म। जी।
आपने उस जमीन पर स्कूल बनाया और स्कूल को प्राइवेट स्कूल बना दिया। उसके बाद क्या किया, सरकार के सारे नियमों की धज्जियां उड़ा दी। सरकार की कोई पॉलिसी ऐसी नहीं है कि जिसके तहत वो तय कर सके कि प्राइवेट स्कूल भी आप खोले हो तो आपकी फीस कितनी होनी चाहिए।
जी।
आप ट्रांसपोर्टेशन फीस के नाम पर क्या करते हो, गर्मी की छुट्टी भी हो तो लड़कों से, बच्चों से पैसा लेंगे ट्रांसपोर्टेशन के नाम पर। जब एक महीने स्कूल ही नहीं चली तो आप उसका ट्रांसपोर्टेशन का चार्ज कैसे जोड़ोगे, ट्यूशन फीस कैसे जोड़ोगे, डेवलपमेंट का चार्ज कैसे जोड़ोगे।
जी।
ये व्यवस्थाएं सरकारी स्कूलों में थी, इसीलिए ये नया नियम बनाया गया कि सरकारी स्कूल और प्राइवेट स्कूल जो भी है, अब प्राइवेट स्कूल जो है या ट्रस्ट के माध्यम से चल रहा है, वो बच्चों से पैसा वसूल रहा है, तो उसको कम से कम अपने क्षेत्र में 10%, 15%, 20% अलग-अलग कोटे निर्धारित हैं कॉलेज स्कूलों में, हर कक्षा में, वहां पर आपको ईडब्ल्यूएस एक्सट्रीम बैकवर्ड जो क्लास है वो इकोनॉमिकली उन लोगों को ईडब्ल्यूएस कोटे के तहत एडमिशन देना पड़ेगा मुफ्त में, आपको पैसा नहीं लेना है उससे। अब ये व्यवस्था इसलिए बनी क्योंकि सरकार ने पैसे दिए थे। हॉस्पिटल में भी यही कहा गया, प्राइवेट हॉस्पिटल को अगर जमीन दी गई है, आप भी कहते हो सोशल सर्विस करते हैं, लेकिन सोशल सर्विस के नाम पर आप जो स्वीट चला रहे हो, आप जो बड़े बड़े पांच पांच हजार रुपया एक कमरे का, एक बेड का चार्ज ले रहे हो, कमरे का तो बात ही अलग है, कमरे के चार्जेस तो दस से पंद्रह हजार है बड़े बड़े हॉस्पिटल में, लेकिन उसके लिए जमीन आपने जो एक्वायर किया है और बड़े शहरों में जैसे दिल्ली जैसे जगहों पर ये प्राइम लोकेशन में जमीन सैकड़ों हजारों करोड़ का है, आपको मुफ्त में दिया गया ताकि आप स्वास्थ्य सेवाएं निर्धारित करें। और इसलिए सरकार ने बाद में किया कि आपको प्राइवेट ओपीडी देना पड़ेगा, जो कि उस ओपीडी में आप एक निर्धारित फीस लेंगे पचास रुपया, तो आप पाँच सौ रुपया फी नहीं ले सकते। फिर उसके बाद आपको एक सर्टेन कोटा में बेड रखना पड़ेगा जो गरीबों के लिए है, उसके लिए आप मिनिमम पैसे लेंगे। जैसे कि सरकारी हॉस्पिटल जो है, जैसे राम मनोहर लोहिया दिल्ली में है, उसके बाद एम्स है, यहाँ पर मुफ्त में भी बेड दिए जाते हैं और उसके साथ एक प्राइवेट वार्ड होता है, जो अगर संपन्न लोग हैं जिसके पास पैसा है वो प्राइवेट वार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि मुफ्त के जो बेड हैं वो सिर्फ गरीबों के लिए रहे और इसलिए उसके चार्जेस रखे जाते हैं, ज़्यादा नहीं रखे जाएंगे। अगर प्राइवेट हॉस्पिटल में इस एक वार्ड के एक रूम का चार्ज आठ हजार दस हजार है, तो एम्स या राम मनोहर लोहिया के प्राइवेट वार्ड के एक रूम का चार्ज दो से ढाई हजार रुपया है। तो ये सोशल सर्विस बताया जाता है। Azam Khan ने इस सोशल सर्विस का दुरुपयोग किया, इसने ट्रस्ट बनाए और फिर उस ट्रस्ट और इस यूनिवर्सिटी के आसपास की जमीनों पर कब्जा किया, फिर Rampur पब्लिक स्कूल खोला और फिर वहां पर कुछ दफ्तर बनाए। अब ये जो सरकार ने आपको कॉलेज चलाने के लिए जमीन दी, जो सरकार ने आपको स्कूल के लिए जमीन दी, उस जगह पर पार्टी का ऑफिस बनाओगे, ये तो पूरी तरीके से ये जो बायलॉज होते हैं ट्रस्ट के, उस बायलॉज के खिलाफ है। ये डीड में आपने ये नहीं कहा था कि हम यहां से राजनीतिक गतिविधियां चलाएंगे। इसलिए जब विधानसभा में पास हुआ कि अब ये जो जौहर ट्रस्ट है और जो जौहर यूनिवर्सिटी है, इसने कई नियम कानूनों की धज्जियां उड़ाई है, तो इसकी पूरी प्रॉपर्टी अब सरकार अपने पास लेगी, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के पास ये चला जाएगा, वो इसको कैसे ऑपरेट करना है ये देखेगी। अब इसलिए जब वहां पर माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के तहत वहां देखा गया, ऑब्जर्व किया गया, तो देखा गया कि यहां तो Samajwadi Party का कार्यालय भी चल रहा है। ये पहले भी विवाद हुआ था इस पर। तो Samajwadi Party अपने ऑफिस सरकार के जमीन पर समाज सेवा के नाम पर, यानी कि स्कूल बनाने के नाम पर जो जमीन दी गई उस पर आप पार्टी कार्यालय चला रहे हो।
वहां से राजनीतिक गतिविधियां चला रहे हो। तो इस पर सरकार ने क्या किया, वो पूरे कब्जे में ले लिया। अब वहां पर जब Samajwadi Party के कार्यकर्ता नेता बैठा है तो वो तो विरोध करेगा ही, हंगामा करेगा ही। लेकिन ये सरकार akhilesh yadav की नहीं है, ये सरकार YogiAdityanath की है। पुलिस को फुल पावर दिया गया है पूरी तरीके से कि अगर जहां नाजायज होता है, गलत होता है, तुम वहां जाओ और उन लोगों को सबक सिखाओ। इन लोगों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा गया।
एक्शन की खुली छूट है।
एक्शन की खुली छूट है। तो इस इन लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया कि कुछ दिन और रुक जाए, लेकिन वहां पर सबको दौड़ा दौड़ा के भगाया गया, पीटा गया।
अभिभावक भी आए बच्चों के, काफी ज्यादा उनके भविष्य को लेकर चिंता जता रहे थे, तो अधिकारियों का कहना था कि हम उनके लिए भी कुछ अच्छा करेंगे, सोचेंगे।
देखिए, उन लोगों को, बच्चों को जो वहां पढ़ रहे हैं, उसको कोई नुकसान होने वाला नहीं है, क्योंकि पहले ही सरकार ने आश्वासन दे दिया है कि स्कूल कॉलेज जो बंद होने वाले हैं, इसका मतलब कि उस पर ताला नहीं लगेगा, उसके जो ऑपरेट करने वाले लोग हैं उसको बाहर निकाला जाएगा, ट्रस्टी नहीं रहेंगे। सरकारी स्तर पर वो सेशन चलता रहेगा। अगर ऐसे नहीं है कि एकेडमिक सेशन के बीच में रोक दिए और जो दसवीं में पढ़ रहे हैं वो बोर्ड का एग्जाम नहीं देंगे, बारहवीं में पढ़ रहे हैं वो फिर एग्जाम नहीं दे पाएंगे ट्वेल्थ का, ऐसी व्यवस्था नहीं है। उन लोगों को दिक्कत नहीं होगी। हाँ, कंफ्यूजन है, उन लोगों के अंदर भी कंफ्यूजन है कि इतना बड़ा एक्शन हो रहा है तो हो सकता है हमारे बच्चों का भविष्य अधर में लटक जाए। लेकिन पूरा आश्वासन दिया गया है प्रशासन की तरफ से कि आपके बच्चों को कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन Azam Khan akhilesh yadav को बख्शा नहीं जाएगा। अब ये योगी ने ठान लिया है तो वो करके ही दिखाएंगे।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो पिछले दिनों सपा नेता Azam Khan के कार्यालय और Rampur पब्लिक स्कूल की लीज निरस्त हो गई थी। योगी सरकार की कैबिनेट में सर्वसहमति से यह फैसला लिया गया था और अब शासन के आदेश मिलने के बाद सरकार की ओर से स्कूल और कार्यालय को खाली करा दिया गया है। किस्सा यूपी का में फिलहाल के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको हमारी खबर कैसी लगी।